दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आप ही के चैनल Usha Ki Kiran में। दोस्तों आज हम बात करेंगे Tata की नई गाड़ी Tata Ace Gold Diesel Plus के बारे में, जिसके अंदर आपको कई नए फीचर्स मिलते हैं देखने के लिए। साथ ही दोस्तों गाड़ी की कीमत भी काफ़ी कम रखी है कंपनी के द्वारा। सबसे पहले दोस्तों आपसे एक निवेदन, आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारे वीडियोस काफ़ी मेहनत के द्वारा हम बनाते हैं, इनको शेयर अपने दोस्तों में अवश्य करें, लाइक अवश्य करिएगा अगर आपको अच्छे लगते हो तो। दोस्तों अगर हम कीमतों की बात करें सबसे पहले तो पाँच लाख अड़सठ हज़ार दो सौ अड़तालीस रुपये के एक्स शोरूम प्राइसेस में आप नया छोटा हाथी को अपने घर लेके जा सकते हैं। साथ ही दोस्तों आपको ईजी फाइनेंस के ऊपर भी इन गाड़ियों को ले जाने का प्रावधान अवेलेबल होता है। फ्रंट फेसिया की अगर हम बात करते हैं तो आपको बड़ी सारी विंडशील्ड मिलती है जो कि विजिबिलिटी के लिए अच्छी होती है। इसको क्लीन करने के लिए दो वाइपर हैं, Tata Ace की ब्रांडिंग है, लोगो है, गोल्ड की ब्रांडिंग है, राउंड शेप के अंदर आने वाले हेडलाइट और इंडिकेटर मिलेंगे। काफ़ी शानदार आपको ग्रिल मिलती है जो कि हवा देने का काम करती है इंजन को। यहाँ पर आपको ब्लैक कलर का बम्पर मिलता है, ये प्लास्टिक का है, हालांकि अनब्रेकेबल प्लास्टिक आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। तो ओवरऑल दोस्तों फ्रंट फेस ही आपको Tata Ace Gold जितनी भी आती है उसी तरह का देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर केबिन के अंदर गाड़ी चलानी होती है आपको दिन रात, तो आपकी कंफर्ट का ख्याल कंपनी के द्वारा यहाँ पर रखा गया है। जैसे कि आपको ओ आर वी एम मिलेंगे, यहाँ पर आपको लॉक करने का प्रोविज़न है और कुछ इस तरह से हमारा जो है यहाँ पर वाइड एंट्री वाला गेट ओपन हो जाता है, जिसके अंदर हमारा ड्राइवर आराम से बैठ सकता है, गाड़ी चला सकता है। उसकी जो सीट है वो यहाँ पर आपको काफ़ी कंफर्टेबल दी जाती है, आगे पीछे स्लाइड करने का आपको प्रोविज़न होता है। पावर स्टीयरिंग नहीं है गाड़ी के अंदर, मैकेनिकल स्टीयरिंग है, लेकिन फिर भी काफ़ी सॉफ्ट आपको यहाँ पर दिया जाता है। ऊपर की साइड में आपको सनवाइज़र है, टिकट होल्डर है, I R B M है, केबिन को रोशन करने की लाइट है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिली जाती हैं। दोस्तों शानदार आपको यहाँ पर जो है स्टीयरिंग के ऊपर बटन भी दिए गए हैं हॉर्न वगैरह के, जिससे कि आप अपनी गाड़ी को चलाते समय इनको दबा सकें। ये आपका वाइपर का कंट्रोल लीवर, ये लाइट का कंट्रोल लीवर है और एक शानदार और एक खूबसूरत आपको जो है इसके अंदर इंफॉर्मेशन डिस्प्ले दिया गया है। जैसे ही हम की को ऑन करते हैं कुछ इस तरह से ये ऑन होता है, जिसके ऊपर आपको तमाम सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती हैं। स्पीडोमीटर है, गाड़ी के अंदर आपको डैप डालना पड़ता है, उसकी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिलेगी, और ट्रिप मीटर मिलेगा, टाइमर मिलेगा, फ्यूल, फ्यूल गेज मिलेगा, इंजन टेम्परेचर मिलेगा, सारी ही चीज़ों को रीसेट करने का बटन मिल जाता है। इस तरह का आपको जो है इसके अंदर डिजिटल इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। साथ ही दोस्तों अगर हम डैशबोर्ड की बात करें तो काफ़ी सारे यूटिलिटी स्पेस मिलते हैं। यहाँ पर आप अपना फ़ोन चार्ज कर सकते हैं, यूएसबी लगाना है आपको सिंपल, और आपका फ़ोन चार्ज हो जाएगा इजीली। यहाँ पर रखे रखने के बाद में यहाँ पर आप अपना कुछ पेपर, डॉक्यूमेंट, वॉलेट वगैरह रख सकते हैं। साथ ही दोस्तों नई गाड़ियों के साथ में आपको मिलता है पावर बटन, जिसका मतलब ये होता है कि जब आप गाड़ी के अंदर अच्छा खासा लोड लेके जा रहे होते हो तो आप इस बटन को दबाएंगे तो आपकी गाड़ी जो है ज़्यादा मतलब परफॉर्म करती हुई आपकी गाड़ी जो है वो चलेगी। अगर आप खाली चल रहे हैं तो इसको आप ऑफ कर दीजिएगा। यहाँ पर आपको एक बटन मिलता है जो कि गाड़ी के अंदर आपको रीजनरेशन जो है ऑटोमेटिक करने का स्विच है। यहाँ पर आपको एक लॉकेबल ग्लव बॉक्स दिया गया है। तो इस तरह का ओवरऑल देख सकते हैं आप डैशबोर्ड और उसके ऊपर मिलने वाले स्पेस आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। वही दोस्तों हम बात करते हैं गाड़ी के ट्रांसमिशन की, तो यहाँ पर आपको फोर स्पीड ट्रांसमिशन दिया गया है, जिसके अंदर आपको चार गियर फ्रंट में और एक मिलता है रिवर्स। एक छोटा सा गियर शिफ्ट लीवर है, इजीली आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं। वॉक थ्रू आपको स्पेस मिल जाता है, सामान वगैरह रख सकते हैं, लेग स्पेस काफ़ी अच्छा है। दो लोगों की बैठने के लिए सीटिंग अरेंजमेंट मिलता है, को पायलट और ड्राइवर।
साथ ही आपको ये बीच में कुछ जगह मिलती है, यहाँ पर आप अपना बैग वगैरह रख सकते हैं। यहाँ पर आपको पानी की बोतल वगैरह रखने के लिए भी स्पेस दिया गया है अच्छा खासा, और यहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट्स रख सकते हैं। पीछे आपको एक स्लाइडिंग विंडो मिलता है, हवा पानी रोशनी का आनंद ले सकते हैं, पीछे के सामान पर भी निगाह बनाए रख सकते हैं। साथ ही दोस्तों आपकी सेफ्टी को बढ़ाने के लिए हर गाड़ी की तरह आपको यहाँ पर सेफ्टी ई एल आर बेल्ट वगैरह भी दिए जाते हैं, जो कि आपको यहाँ पर भी मिल जाते हैं। तो दोस्तों काफ़ी अच्छा खासा रूमी केबिन आपको मिलता है Tata Ace Gold की जितनी भी गाड़ियाँ आती हैं उन सभी के अंदर। ग्रैब हैंडल हो, सेफ्टी बेल्ट हो, तमाम सारी सेफ्टीज़ का यहाँ पर कंपनी के द्वारा ख्याल रखा गया है। अब बात करते हैं हम इसकी कार्गो बॉडी के बारे में, जहाँ पर आपको लगभग साढ़े सात सौ के जी का रेटेड पेलोड मिलता है कंपनी की तरफ से, लेकिन वहाँ पर लगभग आप एक डेढ़ टन एक डेढ़ टन तक का भी माल आसानी से लेके जा सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह की आपको कार्गो बॉडी मिलती है Tata Ace Gold Diesel के साथ में। हालांकि आप इसको flat bed cabin with chassis के साथ में भी लेना चाहते हैं तो वो भी आप ले सकते हैं, फुल बॉडी के साथ में भी ले सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों अगर हम इसकी लंबाई चौड़ाई की बात करें तो सात पॉइंट दो फीट लंबी और चार पॉइंट नौ फीट चौड़ाई की आपको कार्गो बॉडी कंपनी के द्वारा मिल जाती है, जो कि काफ़ी मजबूत है। और इसकी अगर आप लंबाई को और बढ़वाना चाहते हैं, नहीं ऊंचाई को और बढ़वाना चाहते हैं, तो आफ्टर मार्केट आप जो है वेल्डिंग का काम करवा करके वो भी बढ़वा सकते हैं। अगर दोस्तों हम इस साइड की बात करें तो गाड़ी के अंदर दोस्तों आपको काफ़ी बेहतरीन ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है 160 मिलीमीटर का, जिससे कि आप ऊबड़ खाबड़ रास्तों में आसानी से निकल पाते हैं। 12 इंची का आपको यहाँ पर टायर मिलते हैं, आठ प्लाई रेटिंग के, जो कि काफ़ी ड्यूरेबल है, काफ़ी अच्छी ग्रिपिंग मिलती है आपको इन टायर्स के साथ में। दोस्तों Tata Ace Gold Diesel के अगर हम इंजन की बात करें तो यहाँ पर आपको काफ़ी पावरफुल इंजन मिलता है। दो सिलेंडर का बी एस सिक्स टेक्नोलॉजी के साथ में आने वाला इंजन मिलता है, जिसके अंदर आपको डेप भी डालना पड़ता है। तो साढ़े दस लीटर का आपको डेप दिया गया है इस तरह के कैप के साथ में, जो कि काफ़ी सेफ है। बारह वोल्ट के इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस मिलते हैं। आगे और पीछे यहाँ पर आपको रिजिड सस्पेंशन मिलेगा कमानी पट्टे का, जिससे कि अच्छी से अच्छी आपको लोड करेंगे कैपेसिटी मिल जाती है। दोस्तों इस गाड़ी के अगर हम व्हील बेस की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको इक्कीस सौ मिलीमीटर का व्हील बेस मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा होता है जब आप अपनी गाड़ी को चला रहे होते हैं। तो सात सौ सीसी का यहाँ पर आपको जो इंजन दिया गया है, उस इंजन से अगर हम पावर की बात करें तो 20 एचपी का पावर और 45 एनएम का बेहतरीन टॉर्क इस गाड़ी के साथ में आपको मिलेगा। और 27.5 प्रतिशत की आपको चढ़ाव चढ़ने की क्षमता मिलती है, जो कि अच्छे से अच्छे लोड वगैरह पे आप अच्छे से अच्छे फ्लाईओवर के ऊपर आसानी से निकल जा पाते हैं। दोस्तों अगर इस गाड़ी के अगर हम माइलेज की बात करें तो यहाँ पर आपको लगभग 21 से 22 तक का माइलेज इजीली मिल पाता है, जैसा कि Tata Ace Gold Diesel को यूज कर रहे हमारे कस्टमर्स ने बताया है। तो प्रैक्टिकली आपको इतना माइलेज इस गाड़ी के साथ में मिल ही जाता है। दोस्तों नई गाड़ियों के साथ में आपको काफ़ी सारे सेफ्टी फीचर्स भी कंपनी के द्वारा दिए गए हैं, जो कि अगर हम इसके पीछे की साइड में देखें तो यहाँ पर आपको रेड कलर का एक रिफ्लेक्टर मिलता है, जो कि नाइट के समय में आपकी विजिबिलिटी को बढ़ाता है। रिवर्स पार्किंग सेंसर मिलेंगे, जो कि जब आप गाड़ी को रिवर्स कर रहे होते हैं तो गाड़ी के अंदर बीप का साउंड करते हैं और आपको पता चलता है कि पीछे कहीं कोई है तो नहीं। तो इस तरह की ये गाड़ी है। दोस्तों इस गाड़ी के साथ में आपको कंपनी के द्वारा दो साल बहत्तर हज़ार किलोमीटर की वारंटी दी जाती है। साथ ही दोस्तों आपको Tata की तरफ से आ, कई सारे स्कीम्स एएमसी लेने का भी प्रावधान मिलता है, जिसके अंदर अगर आप चाहें तो अपनी गाड़ी की मेंटेनेंस के लिए तमाम सारे सेफ्टी फीचर्स के हिसाब से अगर हम देखें तो एएमसी का चुनाव कर सकते हैं। इस वीडियो को करता हूँ मैं यहीं समाप्त। कीमत एक बार आप फिर सुन लीजिएगा, पाँच लाख अड़सठ हज़ार दो सौ अड़तालीस रुपये के एक्स शोरूम प्राइसेस में आप अपने घर लेके जा सकते हैं इस नया छोटा हाथी को। तो फिर मिलेंगे किसी ऐसे ही वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।